नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, हाल ही में जस्ट कुछ ही दिन पहले की बात है, यूएसए के द्वारा ये अनाउंसमेंट करी गई थी कि उन्होंने China को इकोनॉमिकली काबू में करने के लिए एक नई स्ट्राइक स्ट्राइक फोर्स को अनाउंस किया था। अब लेकिन यूएसए क्या अनाउंस कर रहा है? यूएसए का Pentagon बेसिकली इस चीज को लेकर विचार कर रहा है कि आने वाले दिनों में हम लोग China को मिलिटरीली कंटेन करने के लिए एक permanent naval task force को स्थापित कर सकते हैं, जिसको कि प्राइमरीली Pacific एरिया में डिप्लॉय किया जाएगा। सो, बात करेंगे कि एग्जैक्टली ये वाली जो टास्क फोर्स है किस तरीके से मॉडल करी जाएगी, ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि ये वाली जो टास्क फोर्स है ये इतनी खास क्यों है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम और ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं इस पर्टिकुलर आईडी को यूज करके। राइट गाइस, सो देखिए जस्ट कुछ ही दिन पहले की बात है, नाटो ने यह डिक्लेयर किया कि China जो है वो एक काफी बड़ा सिक्योरिटी चैलेंज है। बेसिकली नाटो ने यह डिक्लेयर किया कि China एक काफी बड़ा ग्लोबल थ्रेट है। इनफैक्ट इस चीज को लेकर हमने एक वीडियो भी बनाई थी pathfinder पे, अगर आपने नहीं देखी आप जाके उसको देख सकते हैं। नाउ इसके बाद क्या हुआ, just after couple of days उसके बाद ये वाली न्यूज सामने आ रही है कि Pentagon is considering a permanent naval task force in order to counter China in the Pacific. ये वाली जो न्यूज है दोस्तों साउथ China मॉर्निंग पोस्ट के द्वारा कवर करी गई, आपके सामने है, सिक्सटीन जून की ये खबर है। और उसके बाद भारत के एएनआई न्यूज के द्वारा भी इसको कवर किया गया। To counter China, Pentagon is mulling a permanent naval task force in the Pacific. Now देखिए कुल मिला के इस naval task force के दो बड़े बड़े भाग होने वाले हैं। यहां पर दो बड़ी बड़ी पहले ले, ली जाएंगी यूएसए के द्वारा। सबसे पहली पहल इसमें क्या है कि यहां पर they will be establishing a permanent naval task force in the Pacific region as a counter to China's growing military might. हम सभी जानते हैं China किस तरीके से साउथ China सी हो या फिर Pacific का एरिया हो या फिर इवन इंडियन ओशन का एरिया हो, वहां पर कितनी तेजी से अपने जो प्रेजेंस है उसको बढ़ा रही है। और दूसरी चीज यहां पर इस प्लान के चलते एक ये भी चीज कही जा रही है कि एक नेम्ड मिलिट्री ऑपरेशन भी यहां पर क्रिएट किया जाएगा for the Pacific, which would enable जो यहां पे us के डिफेंस सेक्रेटरी हैं वो उसको अलग से पैसा एलोकेट कर सकेंगे, अलग से उसको रिसोर्सेज एलोकेट कर सकेंगे, सो that जो यहां पर एक China को काउंटर करने के लिए पूरा का पूरा naval task force होगा उसको अच्छे से फंडिंग मिलती रहे। कुल मिला के ये दो बड़ी चीजें हैं जो कि यहां पर कही गई हैं। अब ये चीज क्या सडनली सामने आ गई है? तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज से लगभग सौ दिन पहले की बात है, बाइडन ने यह कहा था कि हमें China को काबू में करने के लिए कई सारे कदम लेने होंगे, और उस सौ दिन की डेलिब्रेशन के बाद सबसे पहला स्टेप तो बाइडन के द्वारा यह अनाउंस किया गया कि हम लोग एक स्ट्राइक फोर्स लॉन्च करने वाले हैं। इसको लेकर भी हमने सेपरेट वीडियो बनाई थी pathfinder के ऊपर।
अब उसके बाद इसी डेलिब्रेशन, इसी डिस्कशन के बाद यहां पर यूएसए ने यह भी कहा है that we want to establish a permanent naval task force as well in the Pacific region so that हम China को काउंटर कर सकें। तो जो ये बातचीत चल रही थी, इसी बातचीत के चलते ये दोनों के दोनों कदम यहां पर लिए जाएंगे। नाउ इसके बाद इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि इस पूरे के पूरे टास्क फोर्स को मॉडल किस तरीके से किया जाएगा, यानी कि यहां पर क्या यूएसए अकेला ये करने वाला है या फिर यूएसए को हेल्प करने वाली कोई और कंट्री भी है। देखिए, आपने नाटो का जो नाम सुना होगा तो इसमें बेसिकली इन्होंने कोल्ड वॉर के टाइम पे एक टास्क फोर्स को स्थापित किया था। ये वाली जो टास्क फोर्स थी दोस्तों कोल्ड वॉर में इसलिए बनाई गई थी सो that अगर मान लीजिए एक कंट्री उस टाइम पे कम पड़ जाती है तो बाकी कंट्रीज वहां पे आके नाटो की कंट्रीज को सपोर्ट कर सकती हैं। अब इसमें क्या होता था कि हर कंट्री की तरफ से 6 से लेके 10 जहाज होते थे जो कि सपोर्ट करते थे एक दूसरे को, which included इसमें डिस्ट्रॉयर्स थे, इसमें फ्रिगेट्स थे वगैरह वगैरह, और ये सारे के सारे वहां पर तैनात किए जाते थे for up to 4 to 6 months. ये वाली जो कहानी थी ये पूरी कोल्ड वॉर के टाइम पे चलती रही। अब इससे फायदा क्या हुआ कि जो यहाँ पे अलग-अलग नेशंस थे, क्योंकि ये पार्टनरशिप में आ गए तो उनका जो इन्फ्लुएंस था ये भी काफी ज्यादा बढ़ गया था, और साथ ही में ये अपनी इन्वेस्टमेंट्स को भी काफी अच्छे तरीके से स्पेशलाइज करवा पाए थे साइमल्टेनियसली। मिलिटरली तो फायदा हुआ ही हुआ, लेकिन सभी देशों को इकोनॉमिकली भी काफी बड़ा फायदा देखने को मिला था। ऑलमोस्ट सिमिलर लाइंस पे ये चीज को प्लान किया जा रहा है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग यहां पर ये आती है कि केवल यूएसए ही नहीं, यहां पर जो एग्जिस्टिंग टास्क फोर्स की हम बात कर रहे हैं, आने वाली टास्क फोर्स की, इस केस में यूरोपियन यूनियन के कई सारे देश और पैसिफिक नेशंस भी यहां पे अपना हाथ बटाना चाहते हैं, which includes various European allies such as Britain, such as France, और इसके साथ जापान और ऑस्ट्रेलिया भी है जो कि यहां पर काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हैं इस पर्टिकुलर टास्क फोर्स का हिस्सा बनने में। आप यहां पे देख सकते हैं पिछले 7-8 महीनों से हम कई बार बातचीत करते आए हैं रिगार्डिंग द इंडो Pacific कि किस तरीके से यूके का टिल्ट काफी बढ़ चुका है टुवर्ड्स द इंडो Pacific, किस तरीके से जर्मनी ने अपनी इंडो Pacific स्ट्रैटेजी को अनाउंस किया, 1 अक्टूबर 2020 की बात है, किस तरीके से फ्रांस ने अपनी सडनली इंडो Pacific रीजन को लेकर एक प्रायोरिटी बताया और अपनी एक एक्सक्लूसिव स्ट्रैटेजी को भी अनाउंस किया है। तो जी हाँ, कई सारे और देश हैं जो कि इंडो Pacific में इंटरेस्ट ले रहे हैं और अब दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर इनको सपोर्ट करने को तैयार है, अपना एक अलग से naval task force बनाने के लिए तैयार है जो कि कहीं ना कहीं China को काउंटर करने में हेल्प करेगी। अब ये नोटवर्दी ऑब्वियसली एक कारण तो ये है ही कि काफी सारे लोग मिलकर सामने आ रहे हैं, लेकिन साथ ही में नोटवर्दी इसीलिए भी है यूएसए के कई सारे ऑब्जर्वर्स ये मानते हैं कि अभी तक जो यूएसए बहुत सारा पैसा मिडल ईस्ट में डाल रहा था वो सारा का सारा पैसा अब China वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लगा रहा है। हालांकि एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि ये सडनली China को कंटेन करना इतना आसान नहीं होगा, लेकिन हाँ ये जरूर है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंपैक्ट तो China के ऊपर डेफिनेटली पड़ने वाला ही है। हाँ, एक और बात भी आपको ध्यान रखनी होगी कि अभी तक इस टास्क फोर्स का कुछ भी फाइनलाइज नहीं किया गया है, यानी कि कब एग्जैक्टली बनाई जाएगी और किस दिन लॉन्च होने वाली है अभी तक कुछ सामने नहीं आया है। इस इंसान ने साफ-साफ कह दिया है we are looking at a number of proposals in the Indo Pacific and across the department to better synchronise and coordinate our activities, लेकिन अभी भी कुछ चीज फाइनलाइज नहीं हुई है।
जैसे ही कुछ फाइनल होगा आपके सामने हम लोग पेश करेंगे। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा जो महा ऑफर था वो अभी भी चल रहा है। You can still avail a 25% discount और साथ में 10% का डिस्काउंट भी आपको एडिशनल मिल जाएगा अगर आप लोग मेरा रेफरल कोड यूज करते हैं ANIUPSC। इसमें साथ ही में आपको सब्सक्रिप्शन लेने के साथ साथ इंडियन ज्योग्राफी का कोर्स भी अवेलेबल हो जाएगा जो कि मैं केवल प्लस प्लेटफॉर्म पे फिलहाल पढ़ा रहा हूं। नाउ इसके साथ अगर आप देखें Unacademy आपके लिए कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स लेकर आया है। खासतौर से पार्लियामेंट की मैराथन सीरीज चल रही है ऑन the Unacademy app, जिसमें कि हम लोग ऑलरेडी 4 लेक्चर्स कर चुके हैं। पांचवा लेक्चर दोस्तों कल होने वाला है। अगर इसमें आपको जुड़ना है तो नीचे लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाके आप जुड़ सकते हैं इन दिस फ्री ऐप। और इसमें भी आपको यही वाला कोड यूज करना है ANIUPSC। Apart from that आने वाले रविवार को Unacademy Combat होने वाला है दोस्तों, जिसमें हिस्सा लेने के लिए आपको यूज करना होगा कोड, और इसमें जो लो, जो लोग विजेता होंगे उनको Unacademy की तरफ से कई सारी scholarships भी दी जाएंगी। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.